है माइनेम इस प्रियोब्रत मिश्रा और यू ओल आ वाचिंग में यो फेवराइट चानेल उल्टा सोच मैंने फ्रेंट्स यूनेट 3 डेवलोपेंट आप पोलियोग जिन्रा हमें जो पडितले सितरे हमें जानेले करें इंपोर्टन जिन्सव मेलितला पेंस्टेकिंग रिसर्च थ्रोडे किम्ति इंप्रूब्र सैनिटेशन हेल्प कला नहीं पोलियोग को प्रतिरोद करिवा रहें आव वी गॉट तु नो और वी वी गॉट बेटर अंडरस्टेंडिंग आव देजिज राइट सो यह भी देखिवा की बढ़े भावरे प्रथम थार पाइन तीयरी हेला वाक्सिन कहारो ना पोलियो रो लेट करिवा नाई आरमब करिवा वर्मप को जिवा ड DOCTOR JONAS SHACH WAS the pioneer in developing a polio vaccine developing a vaccine for polio read the following into of the text and note the the contribution of scientist for the development of vaccine polio right देख़्िवा जोनास साख जी की पायोनीर थिले polio vaccine develop करिवारे पढ़िवा इवनीर जानीवा की बढ़िवा आबर scientist माना करो contribution रजी polio रवाग्सीन treatment करिवारे बाहर करिवारे जो डाक्टर जोनास साख हाट बीगन his medical research career studying immunology in 1947 while at the university of Petersburg he began his research on polio सो शीकोन कथले डाक्टर जोनास साख medical research career स्टाइड कथले immunology रे immunology कड़ोन दे scientific study of protection against disease immunity बढ़िवा प्रत्यकर disease जेगनेश्ट्र केम त्यापड माना कर सीटा इम्मुनोलोजी उनीश सर्चालिस्ट्रे सीए पोलियो उपय रिसर्च कर थेले को उट्रे ना पिटर्सबर्ग इन्वर्सिटी रे जेते बड़े सीए थेले ही जा रिसर्च वास ग्रेटले हेल्ब इन्नि फर्टीनाइन फुएन अ मेतड़ ऐा ग्रोग पोलिवाइरस इन्सेल कॉल्चर इन्सेड अफाविंग तो यूज प्राइमेरिली मॉंकेश्फर रिसर्च वास डिसकोबर्ड तांकर जु रिसर्च दुई वर्ष परे 1949 रे, कौन हला बूत हेल्प करी थिला, कौन हे थिला ना डक्टर जोनास साक कौन कर्थिले, ना जेते बिले तांकर रिसर्च 1949 रे, जेते बिले से कौन कर्थिले ना, ही डिस्कोबर्ड अ मेथड अप ग्रोइंग पोलियो भाइरस कौत्रे ना इन सेल कॉल्चर, सेल कॉल्चर रे करेले, इन्सेट अप हाविंग टू यूज प्राइमेरिली मॉंकिस पर रिसर्च, राइट, सो तां 1947 रू यू रिसर्च कर्थिले, तां 1949 रे लागिला, कौन से कल ना प्राइमेरिली मॉंकिस कु रिसर्च, यूज करिया वदल से कॉन कटले ना पोलियो भाइरस कु सेल कॉल्चर रे यूज कले, बाट राय कले, साक नेड़े तू फाइंड आ वे तू प्रोसेस दा भाइरसे सो दाट दे वार लेस इन्फेक्सियस भीफोर उसिंग देम इ आउट भाइरस कु जिंग मारी वह, बट तार कान हुए, तार गुड़े इन्फेक्सियस हुए, मिन्स देखेना प्रत्य का बहुत मेडिसिन एफेक्ट हुए, गुड़े साइड इफेक्ट भारता है, ये चाहूंतले केते कॉम से कॉम तार सबू इन्फेक्सियस रहू, सो इन्फेक्सियस हुए, से कॉटे मेध़ाध चाहूंतले। Monkeys Kidney Culture रे तिन्नी प्रकार भायरोस रो मिक्स्चर रे छे कणकोले यूज कले कणना फर्मालीन नामको एक प्रोसेस रे सिटा कणना एक केमिकल धाट इनक्टिवेटेड रोल भायरोस एक को यूज करी दी जाता बेसिक थिंग्स जोटा को यूज करी की कणकोले साथ प्रोथम थरा पाई 1952 रे सॉक्सेसफुली एक वैक्सिन द्याइडी करी पाडी थिले वाट फलोड़ वाज माक्सिब तेस्टिंग वाग्सिन द्याइड एक्सिन इन क्लिनिकल ट्रील्स इन द्यूनाइड श्चिपाटरी उनिशव चोब अंडे The scope of the trials was unprecedented in medical history इते परिमार ये आगुरू के बे हुई न थिला The results were dramatic बढ़िया result आशेला Cases of polio fell spectacularly in the vaccinated test groups फटू की नी कमिला spectacularly कमिला गणा नहां vaccinated test group प्रे polio cases आश्टास्ते धरू धरू की नी बहुँ जल्दी कमिला In 1955, the government quickly granted permission for the vaccine to be distributed to the children of our country आमा कंट्री कन हला न गवर्मेंट कन कला 1955 प्रे देदला और दला की सबू पिलांको दिया जाओ राइट So, but there was a problem with the original shark vaccine The vaccine actually induced 260 cases of poliomyelitis including 10 death इंतो उच्छोटो प्रोब्लेम कोट कीची रहितला जापरे 200 साथी एक केस इंड्यूस हला आउँ थेची रे दोशोटी देद मध्या रहिला The problem was traced to incomplete inactivation of some virus particles which was soon corrected प्रोब्लेम को जोटले ट्रेस कले जना पुल्ला जे किची प्रकारबा किची मत्ररे भायरोस पार्टिकल कु कम्प्लीटली इनाक्टिव होई नो थिला ये प्रोब्लेम को ट्रेस करागला उताकु करेक्टेड करागला Since then the vaccine has been highly effective वहिते 70 to 90% protection rate ता परे vaccine बहुत highly effective है जी करो ना 70 to 90% result बढ़िया आशी ची protection rate 70 to 90% राइची In 1957, in an effort to improve upon the kill-salk vaccines Albert Bruce Sabine began testing a live oral form of vaccine in which the infectious part of the virus was inactivated This vaccine became available for use in 1963 So how could 1957 ने बढ़िया जीनिशा हला ना 7 खनकले ना oral form of vaccine बहारा कले राइट करो ना हैतरी कनुकला दा infectious part of the virus was inactivated This vaccine became available के बहे ना 1963 सुधा The SAC vaccine is given in two intramuscular injections spaced one month apart and requires booster every five years Because of the way it is inactivated, the vaccine is safe for those with compromised weakened immune system ताले एठी कोशीन आशीव अपनको शाहाग vaccine की भल दिया जाये ना intramuscular injection दिया जीवा one month apart आउ two intramuscular injection दिया जीवा one month आपाट आउ प्रत्ति five यरे उटोटे बूस्टर दिया जीवा आउ एटा काण पाई ना एटा safe, काण पाई ना compromised immune system जो मना कर वीक immune system अची शेमानोको इंजेक्शन दिया जीवा मन्ना किता अब अधिकांस टाइम डाक्टर बहु कलालको डाक्टर जी देख्ये पिलाटेटी की वीक अची बा जने बूधालोको अची तांको medicine खायवा ठू समयन काण करंती प्रिफर करंती इंजेक्शन देवा पाई जी इंट्रमक्चिलर इंजेक्शन ने कान हुए और या जए ए सेफ फर इम्मुनो कामपर माइज सेस्टम अची बाए लोको मना करा the orals the Sabine oral vaccine is given in 3 doses in the first 2 years of life and a booster is given when the child starts school प्रथम दीवर्षरे ओर आली दीटा त्रितिंटा डोजेज दिया जाये आउ तापर ये तलसी स्कूल जाये शेते बड़ा ओटे बुस्टर दिया जाये फर्थर बुस्टर्स और नाट गिविन अनलिस तो पेसेंट इज एक्सपोज टू पोलियो और विल बी ट्रावलिंग टू अन एंडेमिक रिजियन अनलिक में शेठी करन ना इंफेक्टे डिया ता प्राव दरकर हुए नि जदी कवे ना जदी कॉनशी पेसेंट एक्सपोज पोल्यों को ताहल देया जिवो अधर वाइस ट्रावलिंग जदी कॉनशी कर्थूबा इंफेक्टेड अईडेया को शेताल देया जिवो नहला आ digestive tract and the lower cost of administering the vaccine orally because sterile or syringes and needles are not necessary this oral form of vaccine is economic right because this is a long-term immunity. However, a major disappointment is that it cannot be used for patients with compromised immune system because it is a live virus and can cause disease in this patient. It cannot be used by those in close contact with immunocompromised patients because the live virus in the vaccine can be shared in the faces of those who ingest it and can possibly be transmitted to the immunocompromised patient. . Another disadvantage of the Sabine oral vaccine is that those who have an enterovirus infection of the gastrointestinal tract when taking the oral vaccine may not develop the immune response. . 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 The original SAG vaccine was that it actually induced 260 cases of poliomyelitis including 10 deaths. . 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 एंड़ अबसक एंड राखी अवर्ट ऑेट साफींज उन्म डिशेंग वासभू आपर्ट funk चैन इक खियर रह जायाँ रफिग은लीजे ऐ owners aeo object advantage and the advantage was still where cost of admistating though vaccine orally as the syringe and needle were not required then would an important question last touchy what is its major disadvantage there are many disadvantages with the shabbin oral vaccine the major disadvantages was that it could not be used for patient with the compromise demon system because it was a live virus and could have caused disease in those patients also it was not used by those in close contact with immunocompromised patients as the live virus in the vaccine could be set in the faces of those who who ingested it and could have possibly be transmitted to the immunocompromised patient another disadvantage was that those who had an enterovirus infection of the gastrointestinal tract while taking the oral vaccine did not develop the immune response so that's it from unit 4 and in the next video I will be coming with the last unit and you can say the last unit of invitation to English one right so hope it would be helpful for all of you and thank you for watching thank you for all your lovable comments right so please keep watching do share subscribe thank you very much thank you my dear friends we'll meet very soon with the next video thank you